हाई फ्रेंड से एक नए सांदर वीडियो में आप लोग बिटकोईन अपने से पहले काफी लिक्विडिटी महसूस कर रहा है क्योंकि अगर प्राइज में देखें दो काफी फ्लेक्चुएट यहाँ पर प्राइज चल रही है कभी 46,000 हो जाती है डॉलर में कभी 45,000 कभी 43 त यहाँ बड़े इन्वेश्टर जितने भी है चोटे इन्वेश्टर है बड़े कन्फ्यूज है कि बैसिकली स्पोर्ट इटीएफ का एप्रोवल मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा क्योंकि काफी ऐसी न्यूज मार्केट में आई है जहां से लग रहा है कि स्पोर्ट इनू में फिर से एक बड़ी खरीदारी यहां से की गई है और दूसरी न्यूज है यार एक्षेंज यो पर भारी गिरावट के साथ सीबा इनू में जो कीमत है वो सुधार इस तर पर यहां से बढ़ने के काफी आसार बन रहे है दोनो वीडियो वाच करना दोनो न्यूज वाच करना इसके लावा कुछ और न्यूज हम कवर करेंगे चैनल पर पहली बार आया है तो सस्क्राइब कर लेना क्यों क्योंकि यार ऐसे ही वीडियो सीबा इनू की दो अपडेट डेली मिलती है जो कि आपको आगे भविश में प्राइस को हुट करने में काफी हेलपफु साबित रहेगी तो चैनल को सस्क्राइब करना वीडियो को लाइक शेयर संख्या कम कर दी है और वो भी बढ़ा देना तो देखे यहां पर सबसे पहली न्यूज अगर मार्केट में निकल कर आई है उसमें 1288% यानि की 1288% की वील्स की बाइंग यहां पर हुई है और जो जीरो यहां पर वापस आ गई है जो की किल हो गई थी लेकिन यहां पर 9-4 का जो एक रेसो है जो की 9-0 के आसपास की प्राइस है यह काफी समय से बड़ी है तो एसे में वील्स की 1288% की एंट्री ग्रोथ यहां से सीबाइनू की जीरो को किल करने के लिए काफी हैलफुल असार यहां से लग रहे है जो कि एक बड़ी प्राइस को हिट कर सकते हैं तो कंप्लीट वीडियो वाच करना देखे पहली नियूज की तरप से वील्स की गतिविधी की उपर हम बात करें तो सीबाइनू ने जिस टाइप से सुन वापस लेकर आया था तो उसको देखते हु वे सीबाइनू में बड़े लेंदेन की मात्रा में फिर से यार इतनी जो अभी मैंने बताई 1288% की व्रद्धी देखी जा रही जो बड़े ट्रांजेशन में ट्रांजेशन क्रप्टो सब्दों में दरसाता है तो एसे में जहां यह जो एक लाग डॉलर या इससे बड़ी क मात्रा वील्स और बड़े धारक को एक ही दिन में लेंदेन की मात्रा को दरसाते हैं तो एसे में इनकी जो खरीदारी है बड़ा इसारा यहां से कर रही है और 24 घंटे में जो इनकी तरफ से यहां पर खरीदारी की गई है वो काफी उलेखनी है क्योंकि एसे में मार्केट उ हाँ से कभी भी बदल सकते हैं क्योंकि 21 महीन हो के उच तरफ सasında है क्रप्ट मार्काट में तीजी से इचे उचाल मार्कएकन करता है वैसे जितने बी अल्лох αυτό मार्कैट में सब्वान है तो यहां पर शब्सकर नजर केवल बिट कुन के sport ETF के उपर है और ऐसे में कई मार्केट में खबर आ रही है जो कि कह रहे थे sport ETF के approval में हो सके reject ऊजाए ना मिले तो ऐसी भी खबर कही ना कहीं देखने को हमें मिल रही है लेकिन अगर हम सकरात्मक तोर पर देखे तो अगर sport ETF मिलता है तो बड़ी बड़ी ग्रोथ यहाँ से निकल कर आई गी जो कि यार पूरी तरीके से मंदी को अपने आप में खत्म कर देगी और दूसरी खबर यहाँ से निकल कर आई थी जिसको अगर यहाँ पर आप कवर करेंगे तो निकल कर आई थी कि सीबा इनू बैसिकली जो प्राइज है उसको यहाँ पर exchange ग्रावट के बीच में सुधार की काफी गुंजाई से यहां से चल रही है क्योंकि एक्चेंजों पर पिछले कई महिनों की ग्रावट यहाँ पर देखने को मिली है तो ASMR यहाँ पर जो ट्रेडिंग वोल्यूम है वो भी कहिना कहिन लगभग तीन सब्ता में सबसे उच्छितम इस्तर पर पहुँच गया था और recovery यहाँ से काफी बनने के आसार बन रहे है क्योंकि यहाँ से एक price hook कर सकता है और sport ETF को देखते हुए यहाँ से price काफी हद तक उपर की दिसा में जाएगा क्योंकि अगर यह trend line को follow कर रहा है और यहाँ से trend line break होगी तो buyer यहाँ पर सीबा में भी active होंगे इसके अलावा जो sport ETF का wait कर रहे थे तो दो तरफ से recovery यहाँ पर देखने को मिलेगी और यहाँ पर फिर से एक rally जो 2023 के संकेत हमें मिल रहे थे उसी rally की दिसा में हम आगे जा सकते हैं हाला कि यहाँ पर निचले इस तर के हम बात करें तो टोटल के लिटिंग सप्लाई में सीबा एनू की आर यहाँ पर जो हिस्सेदारी है ना वो भी कहीं न कहीं घड़ गई है जो की तोड़े गलस संकेर निकल के आ रहे है अब यहाँ सा सवाल आता है कि जो सीबा की कीमत में है और रिकवरी रेली के लिए क्यों यहाँ पर पॉसिबिलिटी बन रही है तो आप देखोगे 200 जो डेस के हिसाब से हम जो एमे के ऊपर हम यहाँ पर मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पर ट्रेट कर रहे है क्योंकि अगर आप देखेंगे तो जो मूविंग एवरेज यहाँ पर अगर आप निकाल के रहेंगे तो लगभग 5-0 के बाद 8 के आसपास 8-4 के आसपास यहाँ पर 5-0 के साथ चल रहा था जो कि काफिस हमें पहले ब्रेक हुआ अगर आज देखें तो 10 और 50 दिन के हिसाब से जो मूविंग एवरेज हम निकाले तो वो यार कहिना कहि जो रेजिस्टेन लेवल है उसको ब्रेक करने की काफि संभावना यहाँ से बन रही है तो पहला लक्ष यही है कि यहाँ से एक अच्छी प्राइज रिकवर होगी जो कि इसको वापस 1-0 किल करने के साथ 10 के आसपस प्राइज पहुचेगी और एक सेकंड टार्गेट से हिट होने के आसार बन रहे है और इसके बाद अगर बिटकोईन का स्पोर्ट ETF का एप्रूवल मिलता है और उसके बाद रिकवरी काफी अच्छे आती है तो एसे में यहाँ से बिटकोईन काफी उपर तक दिसा में मूग कर सकता है काफी हद तक जा सकता है और सीबा एनू डेली ट्रांजेशन देख रहे थे एक टाइम लेकिन आज के टाइम पर टू मिलियन थ्री मिलियन के आसपास मूग कर रहे है जो थोड़े चिंता जनक है और सीबा के लिए अच्छा संकेत नहीं है हलाकि यहाँ पर कहा जा रहा है कि आर सिबेरियम जो बिटकोईन का स्पोर ग्रावड देखने को मिली है तो यह थोड़े संकेत है तो कहना कर यहीं ताथ पर ही कि सब चीज़े अगर सटिक रहती अच्छी रहती है तो यहाँ पर बिटकोईन का स्पोर्ट एटीएफ सीबा में एक नई उडान को दिसा दे सकता है और अगर इस रिजेक्ट होता है जाता है तो चीज़े एक साथ बहुत सारी चीज़े नेगेटिव मोट पर चली जाएगी और ऐसे में सीवा के प्राइस तेजी से नीचे जा सकता है अलाकि यह थोड़े समय के लिए रहेगा ज्यादा ज्यादा प्राइस अगर देखेंगे तो पार जिरो के बाद वही एट टेश्ट अपडेट पाने के लिए मिलते हैं नए वीडियो में जो भी अपडेट रहेगे स्पोर्टेट से रहेटेट मैं आपको बताता रहूंगा नमस्कार